जटाट वी गलत जला प्रवाह पावे तिस्थले गलेब्य लंब लंब तांग भुजंग तुंग मालिकां डमड डमन निनाद वड डमरवयं चकार चंड तांडवं तनोतुना सिवासिवं अथार्थ सभन जटा मंडल रूपवन से प्रवाहित होकर स्री गंगा जी की धाराएं जिन सिव जी के पवित्र कंठ प्रदेश को प्रक्छालित करती हैं और जिनके गले में लंबे लंबे बड़े सर्पों की मालाएं लटक रही है तथा जो सिव जी डमरू को डमडम बजाक सर प्रचंड तंडव नित्य करते हैं वे सिव जी हमारा कल्यार करें नवस्कार मैं हूं मुकेश सर्मा और आप देख रहे हैं एसीन 24 सावन का पहला दिन है और सावन के पहले समवार की आप सभी को धेरो सुबकामनाओं के साथ एक बार फिर से स्वागत है एसीन 24 पर समवा पहुचकर जला भिसेक करते न जा रहा है तो वही कावारियों ने महानदी से जल लाकर भगवान भोलेनात का जला भिसेक किया सावन माह के सुमार का विसेस महत्व और मान्यता को देखते हुए सिव मंदीरों में सिव पूजाकर ने भग्तों का ताता लगा रहा सारंगर के विभिन सिव मंदीरों में सिव भग्तों ने भगवान भोलेनात की पूजा अर्चना कर जल चड़ाया और भजन किर्तनकर भगवान सिव की महिमा का गुनगान किया सारंगर के स्री खरगेश्वर सिव मंदीर में भग्तों की काफी भीर देखी गई और सभी शिव भक्तों ने सुबा से ही भगवान शिव की पूजा अर्चना कर सुख समृद्धी की कामना की आपको बता दे कि सावन का महिमा भगवान शिव को सबसे प्रिय है और सावन के सुमवार में की गई पूजा अर्चना वदान विसेशी फलदाई होती है जिससे भगवान सियू की क्रिपा भक्तों पर परस्ती रहती है इसलिए क्या बच्चे, क्या युवा, सभी की टोली कावर यात्रा के लिए एक दिन पहले ही सारंगर से चंदरपुर के लिए रवाना हो जाते हैं और पैदल चल कर महा नदी से जल लेकर सारंगर के खारबन तलाब इस्थित स्री खर्गेश्वरनात मंदीर में जला भी सेख करते हैं वही दिन भर सारंगर के सियू मंदीरों में काफी भीड रहती है और लोग भगवान सियू की अराधना कर जला भी सेख करते हैं कुल मिलाकर भक्तों द्वारा मंदिरों में की गई अराधना वा स्यू भक्ति से सारंगर का माहौल स्यू मैं हो गया ब्यूरो रिपोर्ट एसे एन ट्वंटिफोर खबरों का सिलसिला लगतार जारी है देखते रहे एसे एन ट्वंटिफोर नवस्कार